स्री शिवाई नमस्तु भ्यम दर्सको कैसे हो आसा करते हैं कि आप सब स्वास्तेम सुरक्षित होंगे दोस्तो सप्ता का हर दिन हमारी जीवन में बहुत महतुब डालता है इस दिन का संबंद उस दिन की स्वामी ग्रह भी होता है ग्रहों के कारण कुडले में उसकी इस्तिती से सुभ योग मिलते हैं जो वे हम सुभ फल देते हैं लेगिन कई बार असुभ योग के कारण असुभ फल मिलते हैं अगर हर दिन के अनुसार जोतीश के उपाई किये जाए तो जीवन में आने वाले कश्टों से मुक्ति मिल सकती है हर व्यक्ति जिन्दकी में सुखी सुविदाओं से आनन्द चाता है चाए इसके लिए दिन रात मेनत ही क्यों न करनी पड़े जोति सास्त्रों की माने तो कुछ उपाई की मदद से व्यक्ति अपने जीवन की सभी समश्याओं को दूर कर सकता है नश्ट कर सकता है बार बार ऐसा पलता मिलने पर भी है अच्चु को उपाई अपना सकता है आए दोस्तो आज हम आप लोगों को इस वीडियो की महध्यम से बताने वाले है कि आप लोगों को रभिवार की दिन ऐसा कौन सा जोतिश्य कार्य करना है जो कि हमारी गुर्देव के दुआरों बताये गया है इसको करने से आपकी सभी कष्ट दूर होंगे और आपकी जीवन में कितना ही बड़ा संकटों का पाहट तूट पड़ा हो उसे आप बच निकल सकते हैं तो दोस्तो आप लोगों को ज्यादा कुछ नहीं करना है आप लोगों को मातर रभिवार के दिन यह चोटा सा कार्य करना है आप लोगों को यह एक चीज काले कुट्टे को खिला देनी है तो चलिए दोस्तो वीडियो को शुरू करता है दोस्तो आप लोगों को रभिवार के दिन आप लोगों को यह चोटा सा कार्य करना है आप लोगों जब आप खाना बनाए तो आप लोगों को उस आटे में अपने आटा जो भी आप अपने खाने में के लिए आटा बनाओगे तो आप लोगों को आटे के अंदर काली मिर्च या फिर आप लोगों को चाउल की दाने आटे के अंदर डाल देने हैं और आप लोगों को रोटी बनानी है एक रोटी या दो रोटी आप लोगों को पका कर और उन रोटीयों को लाल कपड़े में रखकर आप लोगों को अगर आपकी घर पर कोई कुटा आता है काला तो उसको खिला दीनी है वरना फिर आप लोगों को उन रोटीयों को उस लाल बांद कर अपने घर के आसपास किसी भी परकार का पेड़ हो यानि कि पेड़ होता है उसके उपर आप लोगों को टांग देनी है यानि कि बांद देनी है उसमें इससे आपकी सभी परकार के कलेश दूर होंगी आपकी सभी परकार की विपताय दूर होंगी और आपकी जीवन यह हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब